अखिलेश बैया ने कहा कि छलो इधर तोई-धर छल दिये मायवतीज ने कहा इधार चलो तोई-धर चल दिये ये लोग सबसे बड़े दुश्मन है मानवता के आप स्वतन तो छोड़िये न AH अब मेरी तरह बोलिये में जनता में जा के बोलता हूँ कि जो सही लगता है वो करो राहुल देव जी आप ग्यान प्राप्त हुआ आपको आपने दिलकर को सुना आपने खबीर को सुना आपने राम को सुना तो सब कुछ सास्त्रात्र में तो सब को हरा सकते हैं गटबंदन मानवता का दुश्मन है यह लोग प्रहुआ जी को क्या कहा जाए वो स्वतंत्र हैं इसलिए उन पर अंकुष्ट हम लोग नहीं लगा सकते एक अनुरोधी कर सकते कि विनय और विनम्रता ज्यादा शोभित शुभा देती है भारत में भारत के लोगों को आकुष्ट करने में वो उससे ज्यादा नहीं नहीं नह देश के हित में सोचिये मैं आपका पैर पकड़ लूगा जाएंगे सवाल पुछ रहूंगा एक मिनट किस अधार पर आपने इन लोगों को मानवता का दुश्मन बताया पहले बताईए हाँ, इस आधार पे कि जब आप कहते हैं कि ये समाजवादी पार्टी का गड़ है आप जब ये कहते हैं लोगों को कि आप जो कहा है वो सही हे, आपके साथ चलिए ये कोई ने कहा है पहले उसको आप किसी ने नहीं कहा है मैं जब जन्ता में जाता हूँ लोग कह रहे हैं कि यहां इतने आदों का वोट है इतने मुसलमान का भी कह रहें तक हांसे आगा है नाम अगहीं दिनेश लाल यादब शुतंत्र नहीं चोड़ रहे हैं दिनेश लाल यादब चलिए बहुत-बहुत आपको छोड़के और आपकी विचारधारा को छोड़के देश में जितने लोग चुनाओ लड़ रहे हैं उत्तर से दक्षिन तक सारी पार्टियां और जितने बतदाता उनको वोट देंगे सब देश के खिलाब हैं अब जो कहा हुआ यही है रिकार्ड में है चालिए झालिए देश घाइब आँ़के पार्टियां यही है